Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Shiwani Jha. In today's video, I am going to discuss about lift irrigation. Lift irrigation क्या होते हैं, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस क्या है Lift irrigation के, इन सब के बारे में हम आज इस, आज की इस वीडियो में देखेंगे। तो पहले Lift irrigation क्या होता है, तो जैसे हमें वाटर को लिफ्ट करवाना है from bottom to upper level, जैसा कि हम पहले डिस्कस कर चुके हैं टॉपिक Irrigation के, लाइक Dam, Canal, Spillway, तो इन सब में क्या हो रहा था कि वाटर अपर लेवल से लोअर लेवल पे आ रहा था because of gravitational force. तो ग्रेविटी की वजह से वाटर आराम से फ्लो हो रहा था। बट अगर कोई ऐसा प्लेस है जहां हमें ऊपर लेवल में पानी की नीड है, तो आप ग्राउंड लेवल से कैसे वहां तक पानी ले जाएंगे? टू, अ, तो with the help of Pump हम पानी को लिफ्ट कराएंगे, तो इसी को हम Lift irrigation कहते हैं। Dam, canal, spillway, cross drainage या डाइवर्जन हेडवर्क, इन सब पे वीडियो अपलोडेड है। Irrigation की बहुत सारी वीडियो अपलोडेड है एक्चुअली चैनल पे। आपको मैं इस, इन सब का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी Irrigation playlist का, आप प्लीज़ वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। तो Lift irrigation क्या है, ये हमारा एक प्रोसेस है लिफ्ट करने का वाटर को normally from the underground surface से एंड समटाइम सरफेस से, जो हमारा, अ, सरफेस सोर्स होता है वहाँ से बाय Pump. या तो हम मैकेनिकल पावर से भी इसको लिफ्ट कर सकते हैं, या तो हम मैन, पहले हमारे पास जो मैकेनिकल पावर नहीं था तो हम मैन पावर से इसको लिफ्ट करते थे। तो हम इसको वहाँ पे सीधा लिफ्ट करते हैं जहाँ पे हमें ज़रूरत है, एग्रीकल्चर फील्ड में या जहाँ पे भी हम प्लांटेशन कर रहे हैं, जहाँ पे भी हमें इसकी नीड है वहाँ पे हम इसको लिफ्ट, पानी को लिफ्ट करते हैं। इसके क्या एडवांटेज हैं Lift irrigation के? तो जो फार्मर है वो हम सप्लाई कर सकते हैं वाटर को to their fields according to the requirement. जितनी रिक्वायरमेंट है उतना ही पानी वो सप्लाई कर सकते हैं, जिससे हमारा पानी की भी बचत होगी एंड वहाँ पे ओवर Irrigation भी नहीं होगा। हमें जितनी नीड होगी हम उतना वहाँ पे, अ, पानी का सप्लाई करेंगे, वाटर सप्लाई करेंगे, उसके बाद हम ऑफ कर देंगे। सेकेंड एडवांटेज इसका, वाटर टेबल अगर हमारा कम भी है, सॉरी वाटर टेबल जब हमारा कम है, अ, वाटर टेबल हमारा कम हो जाता है जब हम वाटर को लिफ्ट करते हैं फ्रॉम the Well वगैरह से, अगर हम पानी लिफ्ट करें तो हमारा वाटर लेवल कम हो जाता है। There bye ये हमारा रिड्यूस करते, कर देता है वाटर लॉगिंग, अ, करने के लिए, मतलब उस एरिया में ये वाटर लॉगिंग को रिड्यूस कर देता है। वाटर लॉगिंग क्या है, क्या कॉजेज हैं, क्या इफेक्ट होते हैं इसके, ये भी चैनल पे अपलोडेड है, मैं आपको इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। थर्ड, इसका इनिशियल कॉस्ट जो है वो बहुत लो होता है क्योंकि इसमें कोई ज़रूरत नहीं होती constructing hydraulic structure. Hydraulic structure बनाने की कोई ज़रूरत नहीं होती, कोई हमें Dam या Spillway या मतलब कुछ भी ऐसा नहीं बनाना होता कि जिसकी वजह से हमारा कॉस्ट इंक्रीज़ हो। तो इसका इनिशियल कॉस्ट जो है वो बहुत कम होता है।
जैसा कि हमें हमारा लॉस ऑफ वाटर कम होता है तो जिस उसकी वजह से क्या होगा, हमारा ड्यूटी ऑफ वाटर हाई हो जाएगा। ये delta duty, core period, core depth, ये सब भी अपलोडेड है चैनल पे, आप, आपको उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सिक्स्थ, जो इसका मेंटेनेंस कॉस्ट है वो भी बहुत कम है। सेवेंथ, एक से ज़्यादा क्रॉप, क्रॉप हम ग्रो कर सकते हैं एक साल के अंदर ऑन द सेम लैंड। एक ही लैंड पे हम एक से ज़्यादा बार क्रॉप को है, क्रॉप को जो है वो हम आ, उगा सकते हैं, ग्रोन कर, ग्रो कर सकते हैं। कैसे? क्योंकि हमारे पास पानी के लिए तो Lift irrigation का हम यूज़ ही कर रहे हैं। ऐसा तो है नहीं कि जब ज़्यादा गर्मी आएगी तो हमारे पास पानी नहीं रह पाएगा या हम कैसे ला पाएंगे या हमारे पास पहुंचाने का कुछ आ, साधन नहीं है, लेके जाने का कुछ वो नहीं है। तो इसकी वजह से हम बहुत Lift irrigation की वजह से हम ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ईजी हो जाती हैं। जैसे हमें नेटवर्क ऑफ कैनाल्स बनाने पड़ते हैं Irrigation करने के लिए, तो इसमें क्या है हमारा, तो हमारा कुछ लैंड जो है वो इसी में चला जाता है Canal बनाने में, तो इसीलिए ये जो है हमारा जो ये लॉस है इस लैंड का वो भी हम बचा लेते हैं इससे। एंड जो हम वाटर Well से लेते हैं, जैसे कि हमने देखा होगा, जैसे किसी के घर पे हैंडपंप हो गया, गांव वगैरह में जैसे हैंडपंप होता है, तो क्या होता है, जैसे गर्मी होता है तो उसमें से थोड़ा ठंडा पानी निकलता है। जब हम हैंडपंप चलाते हैं तो गर्मी के टाइम पे ठंडा पानी निकल जाता है, एंड जब हमारी ठंड होती है तो उस टाइम पे उसमें से थोड़ा गर्म पानी निकलता है। तो ये फिनोमिना जो है ये हमारा फेवरेबल होता है फॉर द क्रॉप्स। ये तो हमारे एडवांटेज थे। नाउ डिसएडवांटेजेस क्या हैं Lift irrigation के? तो अगर समर में क्या होता है, जो हमारा सरफेस वाटर है वो हमारा कभी-कभी क्या हो जाता है, कहीं-कहीं पे सूखा पड़ जाता है। जो हमारा सरफेस वाटर है वो बिल्कुल सूख जाता है, एंड जो हमारा वाटर टेबल भी है वो भी कभी-कभी सक्शन हेड से नीचे चला जाता है। हेंस जो हमारा Lift irrigation है उस टाइम पे काम नहीं कर पाता। जैसे Tube well, Tube well वगैरह जहाँ पे होते हैं वो हमारे फेल हो जाते हैं बहुत सारे एरियाज़ में समर के टाइम पे। अगर हमारा लिफ्टिंग मैकेनिज्म जो है, मीन्स जो हमारा Pump है वो फेल हो जाए ड्यू टू मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल फेलियर उसके अंदर कुछ आ जाए, तो हमारा वाटर जो है वो सप्लाई नहीं हो पाएगा हमारे लैंड तक। तो हमारा ये काम जो है, जब तक हम वाटर सप्लाई नहीं करेंगे तब हम वहाँ, तब तक हम वहाँ पे Irrigation कैसे कर पाएंगे, वहाँ पे हम कोई क्रॉप्स कैसे हम उगा पाएंगे। तो ये सारी थोड़ी इसमें प्रॉब्लम हो जाती है, डिसएडवांटेज है इसके। ये Well वाटर जो है इसमें हमारा सिल्ट कंटेंट नहीं होता है, जिसकी वजह से यील्ड ऑफ जो हमारा क्रॉप होता है ये हमारा डिपेंड करता है, मतलब हमारा कितना फर्टाइल होगा, कितना यील्ड होगा क्रॉप, ये हमारा डिपेंड करता है केमिकल फर्टिलाइज़र पे, जो कि हमारा कॉस्टली पड़ जाता है। Next is lift irrigation and gravity flow irrigation में डिफरेंस क्या होता है। तो Lift irrigation हमारा कॉस्टली मीन्स ऑफ Irrigation होता है एंड ग्रेविटी जो होता है हमारा चीपेस्ट मीन ऑफ Irrigation होता है। अगर हम यहाँ पे सिर्फ इस चीज़ की बात कर रहे हैं कि इसमें हमें Pump लेना पड़ता है Lift irrigation में, तो वो हमारा Pump का कॉस्ट तो इसमें लग जाता है। ग्रेविटी में हम कोई Hydraulic structure की बात नहीं कर रहे, हम यहाँ पे कोई Dam Canal वगैरह नहीं बना रहे, हम सिर्फ ग्रेविटी की बात कर रहे हैं कि हमारा किसी ऊपरी जगह से नीचे की तरफ पानी आ रहा है, अप स्ट्रीम से डाउन स्ट्रीम पानी आ रहा है।
तो हम उसकी बात करें। अगर हम इसमें Hydraulic structure की बात करें तो हमारा ग्रेविटी फ्लो जो है, ग्रेविटी फ्लो Irrigation जो है ये ज़्यादा कॉस्टली पड़ेगा according to, uh, with comparison to lift irrigation. Lift irrigation में सिल्ट कंटेंट जो होता है कम होता है वाटर में एंड ग्रेविटी फ्लो में सिल्ट कंटेंट ज़्यादा होता है। Lift irrigation का जो वर्किंग है वो डिपेंड होता है ऑपरेशन ऑफ मशीनरी, मशीनरी का, मशीन के ऑपरेशन पे। ग्रेविटी में क्या होता है, लिफ्टिंग इक्विपमेंट जो है ये इन्वॉल्व नहीं रहता। Lift irrigation में हाईएस्ट हायर वाटर रेट्स होता है, Pump के उससे हम ज़्यादा ज़्यादा पानी इरिगेट कर सकते हैं एंड ग्रेविटी फ्लो में लोएस्ट वाटर रेट होता है। Lift irrigation जो है हमारा, ये हमारा कॉम्प्लेक्स सिस्टम है एंड ये बड़ा होता है, सॉरी ये थोड़ा ज़्यादा कॉस्टली होता है ग्रेविटी फ्लो Irrigation से। बट जो हमारा ग्रेविटी फ्लो Irrigation है ये हमारा सिंपल होता है एंड इकोनॉमिकल सिस्टम होता है of irrigation. I hope you like this video, and if you like this video and found it helpful, then please do like, subscribe and share with your friends. Thank you for watching.